हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, यस बैंक के शेयर होल्डर के लिए बहुत बढ़िया न्यूज़ आते हमें देखने को मिल रही है। अब आपको तो पता ही है कि दोस्तों यस बैंक के साथ क्या-क्या हुआ है, ठीक है। ये काफ़ी दिनों बाद मैं यस बैंक के ऊपर कोई अपडेट दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि एक पॉजिटिव न्यूज़ हमें देखने को मिली है, ठीक। और काफ़ी ऊपरी प्राइस पे दोस्तों यस बैंक के शेयर को अपने मतलब यस बैंक के जो शेयर होल्डर है उन्होंने खरीद के रखा है। जैसे आप देख सकते हो शेयर का प्राइस क्या था और आज क्या है। लेकिन लास्ट पाँच दिन में Stock में दस परसेंट की तेज़ी, मतलब बहुत अच्छा दोस्तों यहाँ पर सिग्नल मिल रहा है कि आने वाले दिनों में काफ़ी अच्छी तेज़ी हमें और देखने को मिल सकती है। अब बावन बिक का ही सोलह रुपये पच्चीस पैसे का है, ठीक है। अब ये तेज़ी दोस्तों इस न्यूज़ के हिसाब से कब तक टिक सकती है ये देखने वाली बात है। और साथ में अगर देखा जाए तो क्यू वन से पहले ये बहुत बड़ा अपडेट आते हुए देखने को मिल रहा है। तो क्या है अपडेट वो हम देख लेते हैं। उससे पहले बताना चाहूँगा दोस्तों, ये हमारा Profit Guru F and call का टेलीग्राम चैनल है, जहाँ पर डेली बेसिस पर से धमाकेदार अपडेट आते हैं और आप लोगों के लिए इंट्राडे की टिप्स भी आती है। आज जैसे इंडिया मार्ट का पुट बाय करवाया था चार हज़ार का, दस पॉइंट का धमाकेदार टारगेट हिट हुआ, ठीक है, और पंद्रह सौ रुपये का प्रॉफिट भी हुआ क्योंकि लॉट साइज पंद्रह डेढ़ सौ का था, तो आराम से अच्छा खासा मोमेंटम मिला। आप जाके खुद चेक कर सकते हो, लिंक इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ज्वाइन भी हो जाएगा क्योंकि डेली बेसिस पर से धमाकेदार लेवल आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है। तो चलिए अब चलते हैं और जो न्यूज़ है उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर लाया हूँ और यहाँ पर लिखा हुआ है यस बैंक में हिस्सेदारी खरीद सकते हैं कार्लाइल और एडवेंट, जानिए कितने में हो सकती है ये डील, ठीक है। ये जो न्यूज़ है ये आज ही का देखने को मिल रहा है और ये न्यूज़ मतलब दोस्तों काफ़ी करीब आ चुका है, मतलब ये डील जो है वो काफ़ी करीब आ चुकी है, ठीक है। अगर हम देखते हैं तो यस बैंक को जल्द बड़े इन्वेस्टर मिल सकते हैं। प्राइवेट इक्विटी फर्म कार्ली और एडवेंट यस बैंक में हिस्सेदारी खरीद सकते हैं। यह डील करीब एक अरब डॉलर में हो सकती है। यस बैंक को पूंजी की ज़रूरत है, वह लंबे समय से दोस्तों क्या कर रही है, हिस्सेदारी बेचकर पूंजी जुटाने की कोशिश कर रही है। लेकिन दोस्तों क्या हो रहा था कि उसको कोई हिस्सेदारी खरीदने वाला नहीं मिल रहा था, ठीक है, क्योंकि कंडीशन बहुत ख़राब है। खैर अब ये दो मिले हैं, अब ये डील अगर काफ़ी जल्दी कन्वर्ट हो जाती है तो एक अरब डॉलर दोस्तों यस बैंक को मिलने वाले हैं। एक अरब डॉलर में दोस्तों यस बैंक लगभग लगभग अपनी 75 कंडीशन जो है वो सुधार लेगी, ठीक है, और बची 25 कंडीशन दोस्तों वो अपने बिजनेस से सुधारना चाहेगी, ठीक है। सबसे बड़ी बात यह है, मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक यस बैंक अपना डूबा कर्ज, ठीक है, जेसी फ्लोवर असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को बेच बेचने जा रहा है, ठीक है। मतलब जो बचा हुआ डूबा हुआ जो कर्ज है, ठीक है, वो दूसरे को बेच देगा, वो किसी भी प्रकार से शायद उसको वसूल कर सकता है, ठीक है। यस बैंक के बोर्ड भी बोर्ड में भी बदलाव की खबर है, इससे प्राइवेट इक्विटी फर्म की दिलचस्पी यस बैंक में बढ़ रही है। मतलब मैनेजमेंट में दोस्तों बदलाव आ जाएगा, ठीक है, और जो डूबा हुआ कर्ज है वो किसी दूसरी कंपनी को अगर ये बेच देंगे, ठीक है, तो जो दूसरे प्राइवेट इक्विटी फर्म है जैसे कि का, जैसे कि कार्लाई और एडवेंट, इनका दोस्तों जो दिलचस्पी है वो और हमें बढ़ते देखने को मिल रहा है। क्यों? क्योंकि दोस्तों फिर यस बैंक के अंदर कोई दिक्कत नहीं रहेगी, ठीक है। उसके साथ ही अगर देखें मीडिया रिपोर्ट में बताया गया है कि कार्लाई और एडवेंट के टॉप लेवल के अधिकारियों ने इस हफ्ते यस बैंक और एसबीआई के सीनियर मैनेजमेंट से बातचीत की है, क्योंकि अभी यस बैंक को पूरा मैनेज कौन कर रहा है? एसबीआई कर रहा है, ठीक है। एसबीआई की यस बैंक में सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी है। बताया जा रहा है कि इसके बारे में आरबीआई से अधिकारियों से भी बातचीत हुई है। आरबीआई का जो अधिकारी है जो टॉप, ठीक है, उनसे भी यहाँ पर बातचीत होते हमें देखने को मिल रही है। और देखें कि यस बैंक के शेयर पिछले एक महीने में 18% चढ़ चुके हैं, ये भी बताया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, बताया जा रहा है कि यस बैंक में इन्वेस्टमेंट की यह डील एक्सिस बैंक में बेन कैपिटल के निवेशक जैसी होगी। शुरुआत में यस बैंक करीब 2.6 अरब बॉन्ड जारी कर सकता है, फिर वह कार्लाई और एडवेंट को जो प्री फाइनेंशियल अलाइनमेंट है, ठीक है, वो शेयर के शेयर जारी कर सकता है। मतलब इस प्रकार से डील होगी। पहले दोस्तों जो अपना कर्ज है ना, ठीक है, जो पहले ये वाला डील है, ठीक है, पहले ये वाला जो डील है जो कर्ज वाला वो पूरा होगा, ठीक है, उसके बाद दोस्तों इन दोनों कंपनियों की जो डील है वो होगी। तो देखा जाए दोस्तों तो यस बैंक के शेयर होल्डर के लिए ये जो न्यूज़ आ रहा है ये बहुत ही अच्छा हमें देखने को मिल रहा है। फोर तो लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म के लिए ये न्यूज़ अच्छा दोस्तों, शॉर्ट टर्म के लिए कोई एंट्री बिल्कुल Stock में ले मत लेना, नहीं तो बुरी तरीके से आपकी कंडीशन हो सकती है, ठीक है। अभी आपने देखा Stock का प्राइस क्या है, अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है, ठीक है, तो यहाँ पर छोटा सा बीट डाल सकते हैं, ठीक है, सौ दो सौ क्वान्टिटी का, सौ दो सौ क्वान्टिटी का अगर यहाँ पर आप बीट डाल दोगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। कोई इंटरेस्टेड है कि यार बैंक का नाम बहुत अच्छा है, पुराने समय में बैंक का परफॉर्मेंस अच्छा था, अभी हमें लग रहा है कि सुधर सकता है, तो 100-200 क्वांटिटी खरीदे, ठीक है। और पुराने जो इन्वेस्टर है वो तो होल्ड करके ही बैठे, क्योंकि उनके पास अभी कोई बचा नहीं है, ठीक है। फ्रेश एंट्री लेने वाले का तो मैंने बता दिया, 100-200 क्वांटिटी से ज़्यादा बिल्कुल भी ना खरीदे। अगर ये डील मना हो गई तो Stock का प्राइस 2 रुपये पर भी आ सकता है, ठीक है। तो जिसके लिए बिल्कुल भी आप परेशान ज़्यादा ना हो इस शेयर के पीछे। इससे अच्छे अच्छे शेयर मार्केट में वहाँ पर अपना फोकस करें, ठीक है, और वहाँ पर अच्छा खासा रिटर्न कमाएँ। चलिए कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन देख लेते हैं। सबसे पहले बताना चाहूँगा दोस्तों, ये हमारा Profit Guru F and call का टेलीग्राम चैनल है, जहाँ पर दोस्तों डेली बेसिस पे आपको तरह तरह के अपडेट मिलते हैं और ऐसे ऑप्शन के बेहतरीन कॉल्स भी मिलते हैं। जैसे आज भी हमने डीमार्ट का कॉल दिया था, जिसमें 4000 का पुट बाय करवाया था, 10 पॉइंट का टारगेट था, 1500 रुपये का धमाकेदार जो हमारा जो प्रॉफिट है वो हुआ है, क्योंकि 10 पॉइंट का जो टारगेट था वो डन हुआ और 150 का लॉट था, ठीक है। आप जाके खुद भी चेक कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन मिलेगा और ज्वाइन भी हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों आगे भी आपको धमाकेदार लेवल इसी प्रकार से मिलने वाले हैं, ठीक है। चलिए यस बैंक का फंडामेंटल कंडीशन देखते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यस बैंक, ठीक है। आपको दोस्तों अब ये कंपनी काफ़ी लाखों का मार्केट कैप होल्ड करती थी, लेकिन मात्र अब छत्तीस हज़ार आठ सौ करोड़ का मार्केट कैप होल्ड कर रही है। पी अर्निंग रेशियो देखेंगे चौंतीस दशमलव दो का है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय लगभग पाँच परसेंट के आसपास है। रिटर्न ऑन इक्विटी तीन दशमलव दो एक परसेंट के आसपास है। फेस वैल्यू आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। उसके साथ ही अगर हम देखें तो अभी क्या कर रहा है Stock, ये फिफ्टी डी एम ए का लेवल है, ठीक है, और टू हंड्रेड डी एम ए का लेवल ये ब्लैक रहा, तो आराम से अच्छा खासा यहाँ पर ब्रेकआउट दे चुका है दोनों ही लेवल को। अब देखते हैं दोस्तों ये काफ़ी जो न्यूज़ है वो कब तक Stock को ऊपर लेके जाती है। और क्वार्टरली रिजल्ट अगर हम देखें तो मार्च क्यू में दोस्तों कंपनी ने बहुत अच्छा सेल्स किया था, ठीक है, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी बहुत अच्छा, मतलब ऑपरेटिंग लॉस हम बोलें कि काफ़ी अच्छा दर्ज किया था। मतलब कंडीशन जो सुधरी है बैंक की वो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरीके से सुधरते देखने को हमें मिल रही है। और प्रॉफिट एंड लॉस पूरे साल भर का अगर देखें तो मार्च 2013 में आप देख सकते हैं कंपनी का जो रेवेन्यू था वो आठ हज़ार दो सौ चौरानवे करोड़ था। अब वही रेवेन्यू दोस्तों उन्नीस हज़ार करोड़ के आसपास आ गया है, उनतीस हज़ार करोड़ के आसपास भी था, ये और बढ़ता, ठीक है। ये भी दोस्तों आईसीआईसीआई बैंक, एचडीएफसी बैंक के बराबर चलती, ठीक है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इसकी ब्रांच मार्केट में ओपन है, लेकिन इसकी कंडीशन अंदर से ही पूरी तरीके से क्या हो गई, ख़राब हो गई है। अब वो ब्रांच जो है वो एक खोखे टाइप बन चुका है, ठीक है, और अंदर से जो बैंक है वो पूरी तरीके से खोखला हो चुका है, ठीक है। तो नेट प्रॉफिट भी देखें ना तो दोस्तों 2022 वाले साल में करीबन 1000 करोड़ का इसने मुनाफा कमाया है। इसमें कुछ छोटे इन्वेस्टर भी इसमें पैसे डालने आए हैं, ठीक है, और काफ़ी अच्छा यहाँ पर कंपनी का जो एमडी और सीईओ है वो मेहनत भी कर रहा है, ठीक है। उसके साथ ही शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अगर हम देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहले इसमें गवर्नमेंट भी अपना स्टेक होल्ड करती थी, लेकिन अभी मात्र यहाँ पर क्या है दोस्तों, एफ आई आई कर रहे हैं, डी आई आई कर रहे हैं और पब्लिक कर रही है। बाकी दोस्तों प्रमोटर्स भी इसमें से हट चुके हैं क्योंकि कंडीशन यस बैंक की काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। तो ज़्यादा कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट करने का आप बिल्कुल भी यहाँ पर प्लान मत बनाइएगा, ठीक है। सौ दो सौ शेयर खरीद लेगा वही आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न दे जाएगा। जब Stock सौ रुपये के ऊपर चले जाएगा ना, जब आप अच्छा क्वांटिटी खरीद सकते हैं, क्योंकि जब तक कंपनी की बहुत अच्छी कंडीशन हो जाएगी, ठीक है। तो ये था यस बैंक के ऊपर आप लोगों को लिए अपडेट। तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, तो डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो thank you दोस्तों।